दोसो मिर्च का इस्तेमाल हर घर में होता है यह कैसे आज मैं आपको बताने वाला हूँ तो आज के इस वीडियो के साथ बने रहें वीडियो को बिल्कु स्किप्ट ना करें तकि आप जान पाएं कि कैसे एक मिर्च आपको बिमार करती है और कौन से मिर्च हमें खानी चाहिए यह भी जानना बहुत ही ज़रूरी है तकि आप और आपका परिवार हमेशा स्वस रहें दोसो जब आयरवेद की बात आती है तो वात, पित और कफ का नाम ज़रूर आता है यह तीन दोश ऐसे दोश हैं जिनमें सारी बिमारिया इंक्लीड होती है दोसो अगर बात करें पित दोश की तो यह पित दोश के बढ़ने का कारण हमारा लाल मिर्च का इस्सिमाल करना है क्या आपको पता है कि पूरे भारत में सबसी ज़दा लोग इसी दोश के अंडर आते हैं और यह दोश ऐसा है जिसके अंडर कई बिमारियां आती है जैसे की hormonal balance की बिमारियां जैसे diabetes, thyroid, motapa और भी कई बिमारियां हैं जो सिरफ पित दोश के imbalance से होती हैं और लाल मिर्च खाने से ही हमारा पित दोश imbalance होता है इसलिए हम आपको हमेशा कहते हैं कि अगर आपको दीखा खाना पसंद है तो प्लीज आप लाल मिर्च बिल्कुल भी ना खाएं तो अब आप कहेंगे अगर लाल मिर्च ना खाएं तो कौन सी मिर्च खाएं दोसों वो मिर्च खाओ जो सद्यों से हमारे भारत में इस्तिमाल हो रही है वो मिर्च जिसे आयरवेद में एक औशदी कहा गया है ना के मिर्च, मैं बात कर रहा हूँ काली मिर्च की दोस्तो काली मिर्च एक ऐसी मिर्च है जिसे आप खाने को स्पाइसी बनाने के लिए तो इस्तिमाल कर ही सकते हैं लेकिन साथ ही साथ ये हमारी बाडी को फाइदा भी करती है काली मिर्च का अगर सही धंक से इस्तिमाल किया जाए तो ऐसी कई बिमारिया है जो जड़ से खतम हो जाती है इसलिए दोस्तो आज की वीडियो में आपके साथ शियर कर रहे हैं ताकि आपको बता सकें कि आपको लाल मिर्च को चोड़ कर काली मिर्च क्यों खानी चाहिए क्योंकि अगर आपने आज की वीडियो को देखा तो आप समझ पाएंगे कि काली मिर्च को किस धंक से खाएं और कौन-कौन सी बिमारियां खतम होती है तो आई ये जानते हैं काली मिर्च के सेवन से क्या-क्या बिमारियां खतम हो सकती है सबसे पहले है दोस्तों, Cubs की प्राब्लम यनि Constipation. आज कल धेरों लोग Cubs की प्राब्लम से परिशान हैं. Cubs एक ऐसी बिमारी है, जो सारी बिमारीों की जन्नी है. आयरोवेद यही कहता है, Cubs सारी बिमारीों की जन्नी है. यानि कि जिस इंसान को कब्स है उसे 100 से ज्यादा बिमारिया आती है इसलिए आप हमेशा ध्यान रखें कि आपको कभी भी कब्स की प्रॉब्लम ना हो और अगर आपको कब्स है तो इसका इलाज जल्दी से आयरवेरिक तरीके से कर लें नहीं तो आपका श्रीर बिमारियों से घर जाएगा इसलिए दोस्तो अगर आप कब्स से परिशान है तो कब्स का इलाज आपको काली मिर्च में मिलने वाला है सुबह खाली पेट आपको 3-4 काली मिर्च चबा कर खानी है और उसके उपर से एक गिलाज गुनगुने पानी का पीना है दोस्तो कब्स की प्रॉब्लम को खतम करने का ये राम पान मुस्खा है इस तरह से आप कब्स को खतम कर सकते हैं और कब्स खतम होने से आपके धेरो रोग खतम हो जाएंगे क्योंकि दोस्तो अगर आपको कब्स है तो इससे आपको खून गंदा हो जाता है क्योंकि दोस्तों अगर आपको कब्स है तो इससे आपका खाना पीना आपके पेट में सड़ता है और यह सड़ा हुआ खाना आपके खून को गंदा करेगा खून गंदा होने से खून गाड़ा हो जाता है जिससे high blood pressure की problem हो जाती है खून गाड़ा होने से arteries में blockage भी हो सकती है खून गाड़ा होने से आपके चेहरे पर pimples भी निकल सकती है इससे आपको paralysis भी हो सकता है इसी कारण से दोस्तों अगर आप कब्स का इलाज काली मिर्च से करते हैं तो आप सारी बिमारियों से बस सकते हैं इसके लावा अगर आपकी आँखों की रोशनी कमजोर हो चुकी है अगर आपको चश्मा लग चुका है तो काली मिर्च आपकी आँखों की रोशनी बढ़ा सकती है आप आज की medical science में दवाईयां खाकर अपनी आँखों की रोशनी बढ़ा ही नहीं सकते लेकिन आयरवेद में आप काली मिर्च के जरीय बढ़ा सकते हैं काली मिर्च का इस्तिमाल किस तरह से करना है पहले ये जान लीजिए क्योंकि अगर आप काली मिर्च को सुबह खाली पेट अकेला खाते हैं तो इससे आपकी आंखों की रोश्णी नहीं बढ़ेगी आंखों की रोश्णी बढ़ाने के लिए आपको काली मिर्च और देशी टमाटर दोनों को खाना है तीन-चार देशी टमाटर के उपर काली मिर्च लगा कर सुबह खाली पेट उसे खाना शुरू करें एक से दो महीरे में आप देखेंगे आपकी आंखों का चश्मा उतर जाएगा और आपकी आंखों के रोश्णी बढ़ जाएगी इसके लावा दोस्तों अगर आपके घर में कोई व्यक्ति डाइबिटीस से परिशान है तो उसके लिए काली मिर्च बहुत ही अच्छी है कोई दवा अवेलेबल नहीं है देकिन फिर भी आपको डॉक्टर दवाई देता है आप खुदी देखे जब भी आपको जुकाम होता है तो वो दो तीन दिन लगते ही है ठीक होने में क्या ऐसा है कि दवाई आज लिए और आज इसकाम ठीक हो गया इसी कारण से दोस्तों आपको पहले समझना चाहिए कि आपको डाइबिटीस हुई क्यों दोस्तों डाइबिटीस का कारण है आपकी बॉड़ी में बित्त का बढ़ना क्योंकि जो लाल मिर्च आप खाते हैं वो हमारी बॉड़ी में हॉर्मोन्स को इंबैलेंस करती है जिससे की हमें हॉर्मोनल इंबैलेंस की बिमार्या हो जाती है जैसे की डाइबिटीस लगातार काली मिर्च सुबह खाली पेट खा कर देखी और उपर से एक गिलाज गुनगुने पानी का ज़रूर पिये आपकी डायबिटीज चार महीने में जड़ से खतम हो जाएगी इसके लावा बॉडी की अमिर्च बढ़ाने के लिए काली मिर्च पहुत ही अची है दोस्त के लिए वो खाएं जो आपकी बॉडी की अमिर्च को बढ़ाएं जैसे की काली मिर्च अगर आप सुबह खाली पेट हर रोज काली मिर्च खा रहे हैं तो इससे आपकी बॉडी की अमिर्च दो गुना से तीन गुना हो जाएगी जिससे की आपको आज कलके वाइरसी से लड नहीं है वो काली मिर्च गुन-गुने पानी के साथ सुबह खा सकते हैं इससे एक से दो महीने में उनकी हाई प्लेट प्रेशर की प्रॉब्लम जड़ से खतम हो जाएगी इसके लावा अगर आपको गैस या फिर एसिडिटी की प्रॉब्लम हो तो एक गिलास पानी में वादोश भी क्या देते हैं अगर आपको वादोश है तो इससे आपकी बॉड़ी में बहुत दर्द हो सकता है अगर आपकी बॉड़ी में कहीं भी दर्द है तो उसे खतम करने का तरीका है बॉड़ी वेसे गैस को खतम करना और गैस खतम करने के लिए काली मिर्च बहुत ही अच्छी है इसके अलावा दोसों काली मिर्च एंटी ऑक्सडंट से भरबूर होती है ये एंटी ऑक्सडंट हमारी बौडी में फ्री रैडिकल्स को डैमेज करते हैं और हमें कैंसर जैसी घंबीर बिमारी से बचा कर रखते हैं अगर आपके परिवार में किसी को भी कैंसर जै आने के ज़रोत नहीं है आप सिरफ अपनी बौडी के अमेनिटी बढ़ाने के लिए काली मिर्च और साथ में गाय की घी का एक चमज ले सकते हैं ऐसा आपको रात को सोने से पहले करना है इस तरह से आप अपनी कफ की प्रॉब्लम को भी ठीक कर सकते हैं और बौडी के अमेन आइरन और कैलशिम की कमी होना दुस्तो काली मिर्च में आईरन और कैल्शिम दोनों बरपूर मातरा में है अगर आप काली मिर्च खा रहे हैं तो इससे आपके दानतों की प्रॉब्लम चट से लेकिन हम लोग दातों की प्रॉब्लम के लिए सबसे ज्यादा पेन किलर्स पर ही विश्वास करते हैं लेकिन दोस्तों पेन किलर्स हम आपको हमेशा कहते हैं आपको कभी नहीं लेने चाहिए क्योंकि ये pain killers हमारी बिमारी को ठीक नहीं करते हमारी बिमारी को बड़ा बनाते हैं दोस्तो ठीक उसी तरह से जिस तरह से एक बिल्ली को देखकर कबूतर आँखे बंद कर लेता है अब कबूतर के आंखे बंद कर लेने से बिली चली नहीं जाती उसे निगल लेती है उसे खा जाती है ठीक उसी तरह से बिमारियों को नजर अंदास कर देने से बिमारी ठीक नहीं हो जाती है और अगर आप पेनकिलर्स ले रहे हैं इसका मतलब है आप बिमारियों को नजर अं परसंट से ज्याला लोग खून की कमी से जूज रहे हैं। परसे गुनगुना पानी पीते हैं तो एक महीने के अंदर अंदर आपकी बोडी में से खून की कमी बिल्कुल खतम हो जाएगी। और बहुत से लोग ये कहते हैं कि सर हमारे पास समय नहीं है। मैं आपको हमेशा कहता हूँ अपने श्रीर के लिए आज समय निकालने नहीं तो कल आपको बिमारियों के लिए समय निकालना पड़ेगा। और कल जब आपको बिमारियों के लिए समय निकालना पड़ेगा तो समय भी ज्यादा लगेगा और पैसा भी खर। इसलिए अगर आप पैसा कमाने के लिए 10 गंटे मेहनत करते हैं तो कम से कम एक गंटा मेहनत अपने श्रीर के लिए जरूर करें क्योंकि ये श्रीर ही हमारा पूरी जिंदगी साथ देगा। I hope friends आप समझ गए होगे कि कैसे आयरवेधिक चीज़ों से आप जिंदगी में स्वस्त रह सकते हैं और परिवार के साथ बिना दवाईयों के खुश रह सकते हैं। दबा दें और हमारे चनल के साथ जुड़ जाएं ताकि आपको हर नही वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलें। ऐसी वीडियो के साथ friends दबारा मिलेंगे धन्यवाद।